नमस्कार साथियों, 9 दिसंबर को चीन के सैनिकों ने भारत में घुसपैठी की। लगभग 300 सैनिक थे और भारत में तवांग वाले क्षेत्र में घुसपैठी करने की कोशिश की थी, लेकिन हमारे भारतीय सेना ने उसे बहादुर से लड़ा और खदेड़ दिया। रिपोर्ट ये आया है कि भारत के लगभग 5-6 जो जवान हैं उनको थोड़ा बहुत चोट आया। हालांकि जो रक्षा मंत्री हैं राजनाथ सिंह, उन्होंने भी संसद में इस बात को क्लियर किया है कि भारतीय सेना को कोई मतलब ज़्यादा चोट नहीं लगा, एक मामूली चोट आई है। लेकिन हमारे भारतीय सेना ने चीन के कई सैनिकों के हाथ पैर तक तोड़ दिए हैं और उसको फिर से उसे अपने जगह पर लौटने के लिए मजबूर कर दिया है। उस झड़प के बाद कमांडर लेवल की बातचीत हुई और फिर इस मामला को शांत किया गया। फिर तब जाके जो है सो चीन सैनिक पीछे हटे और भारत भी अपने जगह पर आ गया। इसके बाद अब सवाल बनने लगे कि आखिर ऐसा क्यों हुआ, क्या हुआ। जैसे कि आपको याद होगा ही कि 2020 का घटना है, जब चीन ने लद्दाख वाले क्षेत्र में जो गलवान घाटी है वहाँ पे भी 2020 में ऐसा ही किया था और उस समय भी भारत में घुसपैठी करने की कोशिश की थी और हमारे भारतीय सेना ने उसे खदेड़ा था। उस समय भारत के 20 जवान शहीद हुए थे और चीन के 38 नमूने मारे गए थे। उस समय भी उस समय भारत ने एक चीज़ सीखा था कि वहाँ पे एक बात पहले क्लियर कर दे कि आप एल एस सी जो लाइन ऑफ एक्चुअल कंट्रोल है, यानी लाइन ऑफ एक्चुअल कंट्रोल, वहाँ पे क्या है कि एक नियम है कि चाहे चीन हो चाहे भारत हो, कोई भी हथियार का प्रयोग नहीं करेगा, वेपन का प्रयोग नहीं करेगा। इसलिए क्या होता कि जब वहाँ पे हुआ था गलवान घाटी में, तो उस समय चीन के सैनिकों ने कई तरह के कंटीले रड लेकर आए थे, इसके बाद इलेक्ट्रॉनिक वायर लेकर आए थे और उससे भारतीय सेना पर प्रहार किया गया था। लेकिन भारतीय सेना इससे बिल्कुल अवगत नहीं थे कि चीन इस तरह का कारनामा कर सकता है, क्योंकि एक एग्रीमेंट है भारत और चीन के बीच जहां कोई वेपन हथियार का प्रयोग नहीं कर सकता है। लेकिन उसी समय भारत को एक सबक भी मिला था कि नहीं, चीन कभी बदल सकता है। और जब बात आया तवांग वाले क्षेत्र में, तो भारतीय सैनिक पहले से तैयार था और इसी कारण से उस बार भारतीय सैनिक ने लाठी डंडों का भी इस्तेमाल किया और चीन को मजबूरन हटना पड़ा। तवांग वाले क्षेत्र की बात की जाए तो ये पहली मामला नहीं है, यहाँ 2006 से ही चला आ रहा है इस तरह की समस्या। पिछले वर्ष भी कुछ इसी तरह की घटना हुआ था। अगर भारत और चीन की जो जो कॉन्फ्लिक्ट जोन है, अगर उन्नीस सौ बासठ में हुआ था और उसके बाद से लगातार हो रहा है। उन्नीस सौ बासठ के बाद उन्नीस सौ सड़सठ में हुआ था, इसके बाद उन्नीस सौ पचहत्तर में हुआ था, इसके बाद उन्नीस सौ सतासी में हुआ था, फिर 2017 में, फिर 2020 में जो गलवान घाटी वाला समस्या था, और उसके बाद अब 2022 में जाकर हुआ है। आखिर चीन हमेशा एग्रेसिव तरीका दिखाता आ रहा है, भारत के साथ हमेशा से उन्नीस सौ बासठ से ही वो चला आ रहा है, इस तरह का कारनामा करता आ रहा है। वो एग्रीमेंट को मतलब मानता है, पर किस तरह से मानता है समझ नहीं अभी तक आ रहा है। अब सवाल उठता है कि जो तवांग वाला क्षेत्र है वो तो सत्रह हजार फीट की ऊंचाई पर है, आखिर उसमें चीन की दिलचस्पी क्या है? तो देखिए, चीन की दिलचस्पी का बहुत ऐसे रीजन है।
ये तो रणनीतिक रूप से बहुत ही महत्वपूर्ण है। रणनीतिक रूप से इतना महत्वपूर्ण है कि अगर उस पर चीन की कब्जा हो जाता है, हालांकि वो उन्नीस सौ बासठ में चीन ने इस पर कब्जा कर लिया था, पर भारतीय सेना के बहादुरी ने फिर से चीन को मजबूरन उसे पीछा हटना पड़ा, उसे पीछे हटना पड़ा और फिर जाके भारत के कब्जा में वो आ गया तवांग वाला क्षेत्र। क्या है कि जो रणनीतिक रूप से इतना महत्वपूर्ण है, अगर उस पर अगर चीन का कब्जा हो जाता है तो अरुणाचल प्रदेश को पूरी तरह से देख सकता है ये चीन। इसका दूसरा कारण ये भी रहा है कि जो भारत का जो क्षेत्र में आता है, भारत और चीन के जो बॉर्डर है, L A C, line of actual control, उसके पार कर भारत में पहुंचने का दो मेन रीजन आता है, दो मतलब मेन जगह है। एक तो है नेपाल और तिब्बत के जो बॉर्डर है, नेपाल और तिब्बत के बॉर्डर पर, जिसका नाम है चंबा घाटी, आप वहां से इन कर सकते हैं। या दूसरी जो खुद तवांग है, जो भूटान और भारत के अथी पर आता है, भूटान और भारत के कंजंक्शन पर है, और उसमें क्या कि आसानी से आ सकते हैं, इसलिए बार बार चीन सोचता है कि तवांग वाले क्षेत्र पर उसका कब्जा हो जाए। तीसरा रीजन है कि दलाई लामा उन्नीस सौ उनसठ में क्या होता है कि जब तिब्बत पर चीन हमला कर रहा था और उसे कब्जा कर रहा था, उसी समय दलाई लामा जो सॉरी दलाई लामा जो है सो भारत आ गया था, वो भारत में आ गया था और तिब्बती जो है सो ये धर्मगुरु हैं और भारत आ गया, और वो पहले आकर तवांग वाले क्षेत्र में रुके थे क्योंकि वहाँ बौद्ध मठ है। इसलिए क्या हुआ कि जो चीन है उसे जो क्षेत्र है उसे इज्जत से जोड़ कर देखता है और इसीलिए बार बार कब्जा करने की कोशिश करता है। एक मेन रीजन इस बार यह हुआ कि अचानक ऐसा क्यों हुआ तवांग वाला क्षेत्र में, तो उनका मेन रीजन है इंफ्रास्ट्रक्चर का डेवलप करना। भारत ने क्या किया कि फ्रंटियर हाईवे जो है सो यहाँ से शुरुआत किया बनाने म्यांमार तक, दो हज़ार किलोमीटर लंबा है, लगभग चालीस हज़ार करोड़ की लागत से इसे बनाया जा रहा है। तो भारत ने इस तरह का नामा किया है, इसलिए चीन थोड़ा बौखलाया हुआ है क्योंकि यहाँ कोई मतलब बॉर्डर इतना स्पष्ट नहीं रहता है, इसलिए रोड बनाने से बॉर्डर बिल्कुल स्पष्ट होने वाला है। चौथा रीजन उसका ये भी रहा है कि अभी चीन में जो है सो लोग जो है सो प्रोटेस्ट कर रहे हैं, शी जिनपिंग के खिलाफ लोग प्रोटेस्ट कर रहे हैं। चीन का जो है सो रणनीति नीति रहा है कि लोगों को मन भटकाना, लोग ये चाह रहे हैं कि लोगों का ध्यान भटकाया जाए और इस हिसाब से भारत पर अगर इस तरह करनामा करेंगे तो लोगों का ध्यान भटक जाएगा और पूरा फोकस भारत पे आ जाएगा। और इसलिए होगा क्या कि जो चीन है वहाँ शी जिनपिंग का विरोध नहीं होगा, इस कारण से भी वो ऐसा कर रहे हैं। अगर बात करें दुनिया का क्या रहा है इस पर रिएक्शन, तो सभी ने चीन का क्रिटिसाइज किया है और भारत का समर्थन में रहा है। अगर America की बात की जाए तो America ने भी भारत का समर्थन दिया है और उन्होंने कहा है कि अगर चीन जो है सो बार बार भारत को उकसाने की कोशिश करता है तो भारत ने अपना पक्ष हमेशा से रखा है। भारत हमेशा से जो है सो किसी भी नीति को पहले जो कोई एग्रीमेंट करता है तो उसको पूरी तरह से फॉलो करता है, लेकिन ऐसा चीन में नहीं है। तो जैसे भी कोई नया अपडेट आता है तो आप लोगों के साथ जरूर शेयर किया जाएगा। और आज के लिए इतना ही रखते हैं, फिलहाल आज के लिए इतना ही रखते हैं। मिलते हैं अगले वीडियो के साथ। जय हिंद।